तो आज हम बात करने वाले हैं retarder के बारे में। retarder जो होता है वो आपका drying टाइम रिड्यूस कर सकता है, ठीक है। तो अगर आप acrylic painting करना पसंद करते हैं मेरी तरह, तो डेफिनेटली आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल हो सकता है, क्योंकि यहाँ हम जो बात करेंगे कैमल के retarder के बारे में बात करेंगे, जो acrylic painting के लिए ही बना हुआ है, ठीक है। तो आप लोगों का बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी मेरे पास कंटिन्यूसली कि retarder किस तरह से काम करता है मैम बताइए। तो ये वीडियो उन्हीं beginners के लिए है जो acrylic painting करना पसंद करते हैं और जो जानना चाहते हैं कि retarder क्या होता है। देखिए, सबसे पहले retarder होता क्या है। retarder जो होता है वो आपका drying टाइम रिड्यूस करता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं, जब हम acrylic paints करते हैं, है ना, तो कितनी जल्दी जल्दी ड्राई हो जाते हैं पेंट्स, है ना। तो कई बार हमको दिक्कत आती है, कई बार हमको उसको लेकर हैंडल करना नहीं आता पेंट्स को, तो उसी के लिए बना है ये retarder, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, ये जो 40 एम एल की ट्यूब है कैमल की retarder की, ये आई है मेरे साथ सेट के साथ फ्री। तो डेफिनेटली अगर आप लोगों ने भी सेट बाय किया होगा तो आपके साथ भी आई होगी। साथ में ये वाला जो कैमल का retarder है ये मैंने पहले से मंगाया हुआ था। ये बॉटल के फॉर्म में है और ये सेपरेट रहता है, बहुत ही एकदम ट्रांसपेरेंट सा जेल जैसा है ये। जब हम इसको लगा के देखते हैं हाँ फिंगर पे, तो ये एकदम ग्लू वाली फीलिंग देता है हमको, ठीक है। तो इस तरह से ये होता है retarder, लेकिन बहुत स्टिकी नहीं होता है, ठीक है। तो ये जेल होता है बेसिकली, और इसको हमको पेंट में मिक्स करना रहता है और उसके बाद हमको अप्लाई करना रहता है, ठीक है। तो वही हम यहाँ पर समझेंगे और सीखेंगे, ठीक है। देखो, एक तो ये आपके पेंट की कंसिस्टेंसी, कलर की कंसिस्टेंसी चेंज नहीं करता है, ठीक है। आपका जो कलर रहेगा वो उसी फॉर्म में रहेगा, तो ये बहुत हेल्पफुल रहता है। जेल है ये, तो जेल के फॉर्म में है तो इसको निकाल लेते हैं पैलेट के ऊपर हम। बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है ये, जेल रहता है, और इसको हम ऐड करेंगे पेंट्स में, ठीक है। तो जिन पेंट्स की हमको यहाँ रिक्वायरमेंट है वो ले लेते हैं। वाइट लेंगे हम यहाँ पर, acrylic paints के अंदर यहाँ काम कर रही हूँ मैं, और ये वीडियो beginners के लिए है, ठीक है। अगर आप नहीं जानते हैं मुझे तो हाय, मेरा नाम पूजा है और ये मेरा आर्ट चैनल है ArtistapoojaHindi। यहाँ मैं बात करती हूँ बड़ी सिंपल लैंग्वेज में और शेयर करती हूँ अपनी आर्ट नॉलेज आप लोगों के साथ। तो बनना चाहते हैं अगर मेरी इस आर्ट कम्युनिटी का हिस्सा तो Subscribe बटन दबा लीजिएगा, और वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो डेफिनेटली लाइक तो बनता ही है, तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये जो बॉटल है इसमें से भी हमने निकाल लिया है retarder, और इसमें हमने 100 एम एल की ये जो बॉटल है कैम, कैमल के retarder की, इससे हमने पैलेट नाइफ की हेल्प से retarder निकाल लिया, ठीक है। सबसे पहले अप्लाई करना सीखते हैं। सबसे पहले इसको अप्लाई कैसे करना है, सिंपल प्लेन हमने यहाँ वाटर लिया है और acrylic paints लिए हैं। तो यहाँ पर तो हमने फर्स्ट वाला जो आप देख रहे हो उसमें retarder यूज़ नहीं करा है। सेकंड के लिए यहाँ पर मैंने पेंट के अंदर पहले जेल मिलाया है, मिक्स किया है और उसको हमने यहाँ पेंट के पेंट को अप्लाई कर लिया, ठीक है। तो पहली चीज़ तो हम ये देखते हैं कि जो इसकी कलर कंसिस्टेंसी है वो आप देख पा रहे हैं कंपेयर करके कि चेंज नहीं हो रही है, ठीक है। तो ये आपकी जो कलर कंसिस्टेंसी है वो चेंज नहीं करता है। Drying टाइम अभी हम चेक करेंगे, इसीलिए मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए क्लॉक लगा रखी है जहाँ हम देखेंगे कि drying टाइम है। तो ऊपर वाला अगर आप देख रहे हैं तो ये जब हम पेंट करते हैं उसी समय पेंट करते करते ड्राई हो जाता है, लेकिन नीचे जो जहाँ हमने जेल अप्लाई किया है उसको ड्राई होने में टाइम लग रहा है। कितना टाइम लगता है ये भी हम देखेंगे अभी, ठीक है। एक सर्कल और बना लेते हैं, तब तक वाइट ले लेते हैं और साथ में ले लेते हैं कोबाल्ट ब्लू और उसको ब्लेंड कर लेते हैं, ठीक है। वाटर की हेल्प से यहाँ हम ब्लेंड कर रहे हैं और कुछ भी यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो वाटर की हेल्प से हमने यहाँ ब्लेंड कर लिया है और यहाँ पर हमने दो शेड्स लिए हैं, कोबाल्ट ब्लू एंड वाइट, ठीक है। और सिंपल वाटर लिया है जिससे ब्लेंड हमको यहाँ पर आ, करते करते ही फील हो जाता है। Acrylic paint जब हम करते हैं करते करते ही फील होने लगता है कि वो ड्राई हो रहा है, है ना। तो एग्जैक्टली वैसा ही फील हो रहा है यहाँ पर भी मुझे, तो ये करते करते ही ड्राई हो चुका है। ओके, फर्स्ट वाला चेक कर लेते हैं, अच्छे से ड्राई हो चुका है, लेकिन फर्स्ट का सेकंड पार्ट जो है वो आप देख पा रहे हैं एकदम वेट है अभी भी, ठीक है। तो अराउंड आप ये देख लीजिए, मुझे फाइव टू सेवन मिनट्स हो चुके हैं लगाए हुए, लेकिन वो अभी भी वेट है। सेकंड एरिया के लिए भी जो सेकंड पार्ट बनाया हमने उसका सेकंड पार्ट के लिए हम जेल यूज़ कर लेते हैं पहले। तो पहले हम यहाँ जेल यूज़ करते हैं, साथ में पेंट यूज़ करते हैं, ठीक है। इस तरह से आपको यहाँ यूज़ करना है जेल के साथ पेंट। तो ये कलर नहीं बदलता है, सबसे इम्पॉर्टेंट तो आप देख पा रहे हैं दोनों का शेड्स इक्वलेंट ही दिख रहा है हमको, है ना, कलर चेंज नहीं होता है। और ये आपको आपकी जो लेयर्स हैं उनको वेट करने के लिए बोलता है कि अभी आपने लगा दिया तो अभी ब्लेंड बहुत आराम से कर पाओगे आप, क्योंकि यहाँ आपका drying टाइम रिड्यूस हो गया है। वैसे यूजुअली क्या होता है, जब आप acrylic paints यूज़ करते हो तो यूजुअली होता क्या है, जब आ, कि हम जब blending करते हैं तो करते करते ही वो ड्राई हो जाता है। और अक्सर ऐसा देखा गया है, जो मेरे स्टूडेंट्स यूजुअली कंप्लेन करते हैं, जो बिगनर आर्टिस्ट होते हैं बिल्कुल, कि मैम बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है और हम acrylic paint को हैंडल नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो उसी चीज़ का ये सोल्यूशन हो सकता है। अगर आपको पसंद आता है तो आप डेफिनेटली इसको यूज़ करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर अराउंड आप देख रहे हैं क्लॉक आगे मूव कर रही है, तो अराउंड यहाँ पर हमको हो चुके हैं हाफ एन आवर हो चुका है हमको यहाँ पर, है ना, ट्वेंटी मिनट्स अराउंड हो चुके हैं हमको यहाँ पर लगाए हुए। तो अभी तक भी ये वेट है, ठीक है। तो इतना अच्छा drying टाइम आपको देता है ये कि आपको यहाँ पर अराउंड ट्वेंटी मिनट से लेकर हाफ एन आवर तक भी यहाँ पर आप thirty two thirty five minutes तक इसको आप रख सकते हो कि आपका ये वेट रहता है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है इस जेल की, जो आप यहाँ पर यूज़ करेंगे अगर तो आपको मिलेगी कि आप अपना जो drying टाइम है उसको रिड्यूस कर सकते हो। ये बहुत अच्छी चीज़ है। दूसरी चीज़, अब हम हाथ लगा के देखते हैं। देखिए हाथ लगाने के बाद अब हम देख पा रहे हैं कि ये ड्राई हो चुका है, लेकिन कितना टाइम लग गया हमको, अराउंड हमको thirty five to forty minutes लग गए इसको अप्लाई करने के बाद कि ये पूरा कम्प्लीटली ड्राई होने में ये टाइम लेता है, ठीक है। तो वहाँ आपको अपने आपको होल्ड करके रखना पड़ेगा, जैसे ऑयल पेंट्स में रखते हो आप।
और आपको वहाँ पर वेट करना रहेगा लेयर्स को ड्राई करने के लिए। चलिए, यहाँ पर मैंने दो पेंटिंग्स ली है, ठीक है। इसको हम कम्प्लीटली बना के देखेंगे, है ना। ये ट्यूटोरियल नहीं है, तो अगर आप चाहते हैं कि इन पेंटिंग्स का ट्यूटोरियल डालूँ मैं, तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में नीचे ऐड कर दीजिएगा, तो मैं इन पेंटिंग्स का आप लोगों को ट्यूटोरियल डाल दूँगी। इसको मैंने एज अ यहाँ पर हम यहाँ पर देख रहे हैं कि बनाने के बाद कैसा लुक आता है पेंटिंग का। कलर्स तो चेंज नहीं हो जाते हैं जब हम जेल यूज़ करते हैं, तो ये सब चीज़ें हम यहाँ पर चेक करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो पेंटिंग्स ले ली है, बिल्कुल सेम ली है। ये वाला जो हम पेंटिंग कर रहे हैं इसमें हमने जेल यूज़ करा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि एरिया बड़ा था तो मैंने पहले पूरे एरिया में जेल लगा लिया और उसके बाद हम यहाँ पर पेंट अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ ड्राइंग होने के लिए बहुत टाइम ले रहा है, आराम से आप इसमें blending कर सकते हो। और कई बार यही चीज़ चैलेंजिंग भी हो जाती है, क्योंकि अगर आपने ऑयल पेंटिंग करी हुई है तब तो आप डेफिनेटली उस चीज़ को डील कर जाओगे, लेकिन अगर आपने ऑयल पेंटिंग नहीं करी हुई है तो हो सकता है आपके लिए ये जो जेल अप्लाई करना है ये भी अपने आप में चैलेंजिंग हो जाए, ठीक है। तो वो चीज़ भी हो सकती है। तो यहाँ पर जेल अप्लाई किया है मैंने और उसके बाद हम यहाँ पर डार्क टोन और लाइट टोन लगा रहे हैं। शेड्स जो हमने लिए हैं वो बता देती हूँ। वाइट लिया है, cobalt blue and Prussian blue यहाँ पर हमने ऐड किया, ठीक है। फ्लैट ब्रश ले लिया है और स्ट्रोक्स यहाँ पर हमने अप्लाई कर लिया। ओके, अब दूसरे वाले में लगा देते हैं। यहाँ पर हम जेल यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस वाली पेंटिंग के लिए हम जेल यूज़ नहीं करेंगे और जो अभी हमने पहले उससे पहले कंप्लीट करी है उसमें हमने जेल यूज़ किया है, ठीक है। तो ये डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा जब पेंटिंग कंप्लीट हो जाएगी, तो वहाँ पर आप डेफिनेटली देख पाएंगे कि किस तरह से हमको क्या टेक्सचर मिलता है और क्या रहते हैं रिजल्ट्स हमारे अगर हम retarder यूज़ करते हैं और अगर हम retarder यूज़ नहीं करते हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पर डार्क टोन लगा लेते हैं, सेम तरीके से ही अप्लाई किया है पेंट्स हमने, ठीक है। थोड़ा सा जब आप पेंट अप्लाई करते हो जेल के साथ तो बहुत आपको ब्रश स्ट्रोक्स वगैरह का ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। नॉर्मल पेंटिंग में ऐसा नहीं होता है। नॉर्मल पेंटिंग में आप आराम से लगाते लगाते ड्राई भी हो जाता है तो आप अपनी करेक्शन कर सकते हो मिस्टेक्स को, ठीक है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है retarder में एग्जैक्टली उसी तरह आप का चलता है जैसे आप ऑयल पेंट्स करते हो, है ना। करते करते आपके पास फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स होते हैं कि आप अपनी करेक्शन को जो है इम्प्रूव कर सकते हो। तो यहाँ डार्क टोन लगा लिया हमने, पर्शियन ब्लू ही यूज़ किया है यहाँ पर हमने, ठीक है। सेकंड यहाँ पर ले लेते हैं, फर्स्ट पेंटिंग का जो सेकंड एलिमेंट है वो ले लेते हैं, वो हम यहाँ पर एप्पल ले रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले हमने जेल लगा लिया, फिर लेमन येलो लगा दिया और स्कारलेट लगा लिया। ओके, इसको अप्लाई कर लेते हैं, ब्लेंड कर लेते हैं अच्छे से। बहुत आराम से ब्लेंड हो रहा है, बहुत ही क्रीमी कंसिस्टेंसी है इसकी, जेल है क्योंकि ये, ठीक है। लगाने में कहीं कोई दिक्कत नहीं आ रही है, आराम से ब्लेंड हो रहा है, आराम से लग रहा है, ठीक है। थोड़ा सा बॉन्सियाना भी ले लेते हैं डार्कनेस के लिए। इस तरह से हम यहाँ पर ये जो एप्पल है इसको क्रिएट कर लेते हैं। ओके, फ्लैट ब्रश यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ।
ओके, तो यहाँ पर हमारा ये जो एप्पल है ये बिल्कुल रेडी हो गया। अब ये जो दूसरा एप्पल है इसको बना लेते हैं बिना जेल के। ओके, यहाँ पर हमने लेमन येलो ले लिया, स्कारलेट ले लिया और फिर डार्क टोन्स के लिए हम यहाँ पर हल्का सा बर्न सियाना यूज़ कर लेंगे, बट वाटर यूज़ करेंगे हम यहाँ पर ब्लेंड करने के लिए, ठीक है। तो ये फ़र्क है। देखिए मुझे तो retarder यूज़ करना, मैं सच्ची बताऊँ पर्सनली मुझे नहीं पसंद है और मैं अपने स्टूडेंट्स को भी रिकमेंड नहीं करती हूँ retarder कभी भी, है ना। तो मुझे तो पर्सनली नहीं पसंद है, ये अपना पर्सनल एक्सपीरियंस होता है सबका। जब आप यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आप बता पाएंगे कि क्या retarder यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, है ना। तो मैं अपने पर्सनली, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वो ये कहता है कि मैं वाटर से blending करना बहुत पसंद करती हूँ acrylic paints को, और मैं पर्सनली acrylic paints को इंजॉय करती हूँ जब हम वाटर से पेंट करते हैं तो ब्लेंड करते हैं तो, ठीक है। लेकिन एज अ beginner कई बार क्या होता है, जब हमसे डील नहीं होते ना acrylic paints, तब हमको दिक्कत आती है कि अब हम इसको करें कैसे, वहाँ हम फंसते हैं और वहाँ पर हमको लगता है कि यार ये retarder आया है मार्केट में नया, इसको एक बार यूज़ करके देख लेते हैं, है ना। तो उन्हीं के लिए है ये वीडियो। आप डेफिनेटली समझ पा रहे होंगे यहाँ पर कि यूज़ करना एक बहुत ही ट्रिकी है retarder को। It's not a easy thing, you have to use it with very intelligence. आपको जब आप ब्रश चलाएंगे और जेल लेंगे ना हाथ में, तब आपको पता चलेगा कि बहुत ही ट्रिकी है retarder जेल को यूज़ करना, ठीक है। तो अपना एक्सपीरियंस डेफिनेटली आप शेयर करिएगा मेरे साथ। Online painting classes में अगर इंटरेस्टेड हैं तो आप यहाँ पर जो WhatsApp नंबर नीचे स्क्रॉल हो रहा है, यहाँ पर आप मुझे WhatsApp करके Online painting classes का हिस्सा बन सकते हैं। और beginners के लिए है मेरे पास Online painting classes अवेलेबल, तो डेफिनेटली अगर आप चाहते हैं अपनी स्किल्स को एक अलग लेवल पे ले जाना तो आप Online painting classes ज्वाइन करके अपने स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। साथ ही साथ में इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर इंस्टाग्राम का भी आपको लिंक मिलेगा। दोनों ही लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैंने प्रोवाइड कर रखे हैं, तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखना मत भूलिएगा। और अगर पेंटिंग करना पसंद करते हैं तो डेफिनेटली ये चैनल आप लोगों के लिए ही है, Subscribe कर लीजिएगा चैनल को। और फर्स्ट टाइम अगर आए हैं चैनल पर तो डेफिनेटली विजिट करके ज़रूर जाइएगा चैनल, क्योंकि इस चैनल को मैंने आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल बनाने की कोशिश कर रखी है, ठीक है। तो यही रिक्वेस्ट है आप लोगों की कि फर्स्ट टाइम अगर आए हैं तो विजिट करके जरूर जाइएगा, क्योंकि यहाँ पर सेपरेट प्लेलिस्ट बनी हुई है acrylic painting से रिलेटेड, ऑयल पेंटिंग से रिलेटेड, पोस्टर कलर पेंटिंग से रिलेटेड, वाटर कलर पेंटिंग से रिलेटेड काफ़ी सारी सेपरेट सेपरेट यहाँ पर प्लेलिस्ट अवेलेबल है। तो आपके लिए जो भी यूज़फुल हो कंटेंट आप देखिए और अपनी नॉलेज बढ़ाइए डेफिनेटली, है ना। ये चैनल आप लोगों के लिए ही है। यहाँ पर जो चैनल पे मैं आप लोगों के लिए नॉलेज प्रोवाइड करती हूँ वो प्रोवाइड करती हूँ बिगनर आर्टिस्ट के लिए, और ये चैनल एब्सोल्यूट beginners के लिए है।
ठीक है, आप देखिए यहाँ पर थोड़ा फिनिशिंग दे देते हैं। अब सबसे पहली चीज़ आप यहाँ देख सकते हैं कि क्या आप लोगों को दोनों में कहीं शेड्स में पेंट के रिड्यूस होने में ऐसा कोई फीलिंग आ रही है? नहीं आ रही है। जहाँ हमने जेल यूज़ करा वहाँ पर भी हम देख पा रहे हैं कि एग्जैक्टली वही डार्क शेड्स हमको अपीयर हो रहे हैं। जो हमने विदाउट जेल से बनाई वहाँ पर भी हमको सेम शेड्स अवेलेबल हो रहे हैं ना। करते समय भी ऐसी कोई खास दिक्कत नहीं आई है, लेकिन क्योंकि मैं पर्सनली यूज़ नहीं करती हूँ रिटार्डर्स, इसलिए मैंने अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर किया था। बाकी retarder को यूज़ करने के बाद भी आप बहुत अच्छे से ब्लेंड कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छा टाइम मिलता है, फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स मिल जाते हैं आपको अपनी करेक्शन इंप्रूव करने के लिए, तो वो चीज़ बहुत अच्छी है। अगर आप acrylic paints को डील नहीं कर पा रहे हैं शुरू में, क्योंकि दिक्कत आती है शुरू में, मैं जानती हूँ acrylic paints को डील करने के लिए, तो आप डेफिनेटली पर्सनली अपने लेवल पर retarder यूज़ करके देख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। Thank you so much for watching, और लाइक कर दीजिएगा वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को अगर इसी तरह के और आर्ट वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।